Hello guys, welcome to our YouTube channel Traidev. This is Upasana Singh और आज हम जानेंगे हमारा setup and installation of Java, जैसे कि हमारा jdk और जे आर ई का हमें क्या कैसे इंस्टॉलेशन और सेटअप करना है, और फिर हम जानेंगे हमारा इंस्टॉलेशन और complete setup of Eclipse. So हमारे सेटअप इंस्टॉलेशन ऑफ java में पहले हम अपने गूगल के सर्च इंजन पे जाएंगे और वहाँ पे jdk डाउनलोड टाइप करेंगे और वहाँ पे सबसे पहला जो हमारे पास लिंक अपेयर होगा java डाउनलोड के नाम का, वो भी ऑफिशियल ओरेकल वेबसाइट का, उसे क्लिक करेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं ये कैसे होगा। ये रही वो ऑफिशियल वेबसाइट जिसकी मैं आपसे बात कर रही थी। तो यहाँ पे अब हमें सबसे ज़्यादा लॉन्ग टर्म सपोर्टेबल java का वर्जन डाउनलोड करना है ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, एंड वो है java 17 फॉर नाउ के लिए, जो कि लेटेस्ट भी है और लॉन्ग टर्म सपोर्ट भी प्रोवाइड करता है, मतलब ये सबसे ज़्यादा स्टेबल वर्जन है। एंड देन अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से, चाहे वो लाइनक्स हो या मैक हो या विंडो हो, हमें उसकी ई एक्स ई फाइल डाउनलोड कर लेनी है। देन डाउनलोड करने के लिए हमारी जो ई एक्स ई फाइल हम डाउनलोड करने वाले हैं उसके लिए हमारे पास ओरेकल अकाउंट का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप प्लीज़ उसे क्रिएट कर लीजिएगा। जब आपकी jdk फाइल कम्प्लीटली डाउनलोड हो जाए तो उस पर डबल क्लिक करके उसका इंस्टॉलेशन कंप्लीट कर लीजिए, जिसके लिए वो आपसे डिजायर्ड डेस्टिनेशन फोल्डर की लोकेशन मांगेगा, जो कि आप जो डिफ़ॉल्ट में उसे सिलेक्ट की है वो सिलेक्ट भी रहने दे सकते हैं या फिर अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं। एंड देन हमारे पास पॉपअप में सक्सेसफुल इंस्टॉलेशन का मैसेज अपीयर हो जाएगा और फिर क्लोज के बटन पे क्लिक करके हम क्लोज कर सकते हैं। उसके बाद हमारे डिजायर्ड फोल्डर पे हमने जो भी पाथ ओपन किया था हम उस पाथ को ओपन करेंगे। एंड वहाँ पे हम जब उस पाथ के अंदर जाएंगे तो वहाँ पे दो फोल्डर्स होंगे, एक jdk के नाम का, एक जे आर ई के नाम का। और फिर हमें jdk के अंदर बिन पे जाके पूरा पाथ कॉपी कर लेना है। देन हमें अपने सिस्टम प्रॉपर्टीज़ ओपन करनी है, वहाँ पे जाके एनवायरनमेंट वेरिएबल का ऑप्शन ओपन करना है एडवांस टैब के अंदर, एंड देन वहाँ पे जाके कुछ कॉन्फ़िगरेशन करनी है। तो चलिए आइए देखते हैं ये कैसे अचीव करेंगे। मेरा पाथ यहाँ पे ऑलरेडी सेट है बट आपका नहीं होगा, इसलिए आपको न्यू पे जाके वहाँ पे दोबारा सेटिंग करनी होगी। वेरिएबल नेम में आप यहाँ पे अपने पाथ का नाम लिख दीजिएगा और वैल्यू में आपने यहाँ पे जो भी पाथ कॉपी किया था उसे पेस्ट कर दीजिएगा, ओके कर दीजिएगा and then again okay and then again okay पे क्लिक करके सारे टैब्स को क्लोज कर दीजिएगा। इस तरह आपकी पूरी कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो जाएगी। अब आपका java सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड हुआ है या नहीं हुआ है, इसके लिए आप अपना सी एम डी ओपन करेंगे एंड देन यहाँ पे एक कमांड रन करेंगे, जिससे आपका यहाँ पे जो भी वर्जन सक्सेसफुली इंस्टॉल हुआ है उसकी पूरी कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, जिससे आपको ये पता चलता है कि हाँ आपका java सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। मेरे सिस्टम पे पहले से इंस्टॉल था इसलिए मैंने पूरा सेटअप किया नहीं, बट आपको पूरा सेटअप समझा दिया है। अगर कोई भी डाउट्स हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके वो डाउट्स सॉल्व हो जाएं। तो अब हम जानेंगे installation of our Eclipse IDE, जिसके लिए फिर से हमें गूगल सर्च बार पे जाना है और वहाँ पे जाके हमें Eclipse IDE टाइप करके सर्च करना है। एंड देन हमें eclipse.org नाम की जो भी ऑफिशियल वेबसाइट सबसे पहले मिलेगी उस पे, उस लिंक पे क्लिक करके हमें उस लिंक को ओपन करना है।
इस डाउनलोड के बटन पर क्लिक करके हम अपने एक्लिप्स का लेटेस्ट आईडीई वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी EXE फाइल डाउनलोड होने के बाद इसके इंस्टॉलेशन के लिए हमें बस उस पर डबल क्लिक करना है। देन एक पॉपअप जनरेट होगा जिसमें कुछ ऑप्शंस आएंगे चूज़ करने के लिए, जिसमें से आपको Eclipse IDE for Java developer choose करना है। देन अगेन एक और पॉपअप आएगा जिसमें आपको एक जगह jdk का पाथ ऑलरेडी सिलेक्टेड मिलेगा और एक जगह आपको अपने एक्लिप्स का पाथ सिलेक्ट करना होगा, या फिर आप डिफॉल्ट पाथ भी सिलेक्ट रहने दे सकते हैं। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे आपको कुछ टाइम लगेगा और आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ वक्त लेगा, मगर इंस्टॉलेशन खत्म होते ही आपके पास वो लोडिंग का बटन हटके एक लॉन्च का बटन आ जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। एंड देन अगेन एक पॉपअप बटन आएगा जहाँ पे आप अपना वर्क स्पेस का फोल्डर सेलेक्ट करेंगे एंड देन अगेन लॉन्च का बटन क्लिक करेंगे, देन एक्लिप्स आईडीई आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ तक इन दोनों ही टॉपिक में कोई भी डाउट्स हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूँगी आपके डाउट्स जल्द से जल्द सॉल्व करने के लिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ओरेकल और एक्लिप्स दोनों का ही लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल का भी लिंक है जहाँ पे मैं आपके सभी मेजर या माइनर डाउट सॉल्व करूंगी। अगर आपने लिंक ज्वाइन कर लिया है तो आप अपने डाउट्स वहीं पे पूछ सकते हैं, एंड अगर आपने नहीं किया है तो प्लीज़ फ्यूचर के किसी भी डाउट्स के लिए या पास के किसी भी डाउट के लिए आप वहाँ पे क्लिक करके मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे मैं आपके ईजी डाउट सॉल्व कर सकूँ। एंड ज्वाइन बटन पे क्लिक करके हमारी ज्वाइन कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। थैंक यू. आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। Please do like, comment and subscribe our channel. Thank you.